अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब? हम सब भी अल्लाह के शुक्र से बिल्कुल ठीक है। तो यहाँ पर है दोपहर के ग्यारह बजे का टाइम और मैं जा रही थी और मेरे साथ मेरी बहन भी थी। डमडम ऑटो में जा रहे थे हॉस्पिटल। मम्मी को है ना checkup करानी थी, जैसे कि आपको मैंने पहले बताया काफ़ी वीडियो, पुरानी वीडियो में कि अम्मी का ऑपरेशन हुआ था ना तो उनकी है ना तीन महीने के अंदर एक जांच होना थी कि मशीन जो उनको फिट हुई है तो वो मशीन सही से काम कर रही है या नहीं तो उसकी एक आखिरी जांच थी। तो वो करवाने मेरे साथ मेरी बहन जा रही थी। तो ये रास्ते में इतनी है ना हिल डुल के डमडम ऑटो इतनी धीरे धीरे और इतना दचके में चलता है तो ऐसी वीडियो बनी हूँ, एकदम हिलती डुलती। अच्छा फिर वहाँ से डॉक्टर आ नहीं पाए थे, जो डॉक्टर थे वो दूसरे छुट्टी पे थे और एक जो डॉक्टर थे उन्होंने फिर शाम को चार बजे के टाइम बुलाया था। तो फिर मैं घर पे आई, थोड़े नमाज़ वगैरह पढ़ी, थोड़ा आराम करा। उसके बाद फिर मैंने ना सुबह से दाल भिगो के रखी थी खड़ी masur ki, तो आज मुझे वो बनाना थी। तो मैंने सोचा चार बजे जाएंगे हॉस्पिटल तो आने में छः एक बज छः सात तो बज ही जाएंगे, क्योंकि थोड़ी जांच वगैरह में भी टाइम लगता है। और फिर डॉक्टर वगैरह ये है कि जब वो आएंगे तब जांच होगी। तो मैंने सोचा दाल मैं बना के चली जाऊँ। तो यहाँ पर मैं दाल बना रही हूँ, दाल भिगो के रखी थी और उसमें है ना मैंने वो डाला है थोड़ा सा पिसी मिर्ची का पाउडर, चिली फ्लेक्स, थोड़ा सा धनिया पाउडर, थोड़ी सी पिसी मिर्ची, टमाटर और एक प्याज छोटी सी कटिंग करके। इसमें ना क्या नाम से गलने में काफ़ी टाइम लगता है, तो इसलिए थोड़ा पानी मैंने ज़्यादा डाला है। और वैसे भी ये थोड़ी जल्दी गल जाएगी क्योंकि मैंने दो से तीन घंटे इसको भिगो दी थी। तेल थोड़ा सा इसलिए मैं डाल रही हूँ कि जब है ना ये इसमें पानी थोड़ा ज़्यादा है, ये उबलेगी तो इसका पानी बहे नहीं। और ये दाल बहुत ही अच्छे से गल गई थी, देखिए। वो थोड़ा सा बस मैं घोटा लगा लूँगी, ज़्यादा ज़रूरत नहीं थी क्योंकि दाल बहुत अच्छे से गल गई थी और है ना बनी भी बहुत ही मज़े की थी। और गर्मी में तो दाल चावल वैसे ही अच्छे लगते हैं खाने में और बनाने में भी अच्छे लगते हैं, क्योंकि गर्मी में किचन में वैसे ही खड़ा नहीं हुआ जाता, फटाफट से बन भी जाता है। दाल चढ़ा दें आप और थोड़ी देर हवा में बैठ जाएं, दाल बन जाती है। फिर बघार वगैरह लगा दें। यहाँ पर इमली को मैंने भिगो के रखा था तो थोड़ा उसका पानी डाल रही हूँ, इसमें थोड़ी खटाई का फ्लेवर अच्छा लगता है, ठीक है। तो इसमें थोड़ी सी मैं इमली को छान के डाल रही हूँ उसका पानी, और फिर इसमें मैं प्याज का बघार दे दूँगी और हरा धनिया डाल दूँगी। ये बहुत ही मज़े की बनी थी। और अभी जब से मतलब गर्मी लगी दो से तीन बार मैं ये दाल बना चुकी हूँ। अच्छा, थोड़ी गली हुई ज़्यादा अच्छी होती है ना तो ही इसका फ्लेवर ज़्यादा अच्छा आता है। बस थोड़ा टाइम लेती है गलने में, लेकिन अगर हम भिगो दें इसे तो बनती जल्दी से है। फिर ये करने के बाद फिर बाद में फिर मैं हॉस्पिटल गई थी चार बजे के टाइम, तो फिर डॉक्टर आ गए थे फटाफट से, तो जांच वगैरह हो गई थी उनकी। और अल्लाह के शुक्र से सब कुछ ठीक है, नॉर्मल है, सारी जांचें भी ठीक हुई कि अब मशीन वगैरह भी सही से काम कर रही है। फिर उसके बाद आके मैंने चावल बना लिए थे, वो दाल तो मैं पूरी कंप्लीट बना कर गई थी।
यहाँ पर प्याज़ों का कलर जैसे ही चेंज होगा तो मैं दो से तीन हरी लाल खड़ी मिर्चें डाल दूँगी, मुझे इसमें अच्छी लगती हैं। और साथ में मैंने ना प्याज और ककड़ी, टमाटर वगैरह का कचूमर भी बना लिया था। दाल चावल के साथ थोड़ा कचूमर या सलाद वगैरह अच्छा लगता है खाने में। यहाँ पर दाल को बघार देंगे हम अच्छे तरीके से। और साथ में आज मैंने कोई सी अलग सब्ज़ी भी नहीं बनाई थी क्योंकि ये बच्चों को, हस्बैंड को, हम सबको बहुत पसंद है। हस्बैंड तो वो है ना मतलब चम्मच से रूखी खाते हैं, उनको बहुत पसंद आती है ये दाल। तो जैसे जो कोई सी चीज़ एक आध किसी बच्चे को या हम लोगों को कुछ पसंद नहीं होता तो हम दाल के साथ कुछ और सब्ज़ी या कुछ और बना लेते हैं, लेकिन मैं जो है ना, इस वाली दाल सबको पसंद है तो इसलिए मैंने कुछ नहीं बनाया था, ये दाल चावल नॉर्मल और रोटी भी बनाई थी साथ में मतलब जैसे किसी को रोटी खाना हो, हस्बैंड को तो रोटी पसंद है ज़्यादातर, और नवेद और मुझे चावल ज़्यादा पसंद है शाम के टाइम खाना तो हम लोग अपने लिए चावल निकाल लेंगे और दाल निकाल लेंगे और हस्बैंड के लिए और बिट्टू के लिए दाल रोटी, और मेरी अम्मी को मैंने पहले ही पहुँचा दिया था खाना तो वो भी रोटी खाना पसंद करती हैं, कोई सी भी सब्ज़ी हो, थोड़ी गीली हो, वो रोटी ही खाती हैं। हम लोगों को चावल पसंद है तो देखिए यहाँ पर कचूमर वगैरह निकाल लूँगी और हमारे खाना बनकर तैयार हो गया। तो मेरी आज की वीडियो यहीं तक थी। अगर आप लोगों को अच्छी लगी हो तो लाइक भी ज़रूर करा करें और आगे शेयर भी करा करें। और फिर मिलेंगे तब तक के लिए आप लोग अपनी दुआओं में मुझे ज़रूर ज़रूर से याद रखना। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।